नमस्कार, हिमाचल प्रदेश अभी की बड़ी खबर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। हिमाचल प्रदेश में लाखों बेरोजगार युवा सरकारी भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, परंतु सरकार की ओर से इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, जिस कारण प्रदेश का हर बेरोजगार युवा परेशान और हताश है। आपको बताते चलें कि जहां पहले एचपीपीएससी ने कहा था कि उनके पास स्टाफ की कमी है, उसके बाद जो है वो कहा गया कि सरकार द्वारा जो कैबिनेट मीटिंग में फैसला लिया गया है कॉन्ट्रैक्ट पीरियड और फिक्स सैलरी रिलेटेड, जब उसको जो है वो फाइनलाइज किया जाएगा, उसके बाद आगामी प्रक्रिया शुरू की जाएगी। अब हिमाचल प्रदेश कार्मिक विभाग द्वारा जहां ये आदेश भी जारी कर दिए गए हैं, इस पर रोक लगा दी गई है जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड और फिक्स सैलरी रिलेटेड फैसला था उस पर। फिर भी इसके बाद भी अब एचपीपीएससी का कहना है कि जो 2000 पदों को भरने की प्रोसेस है, आप याद रखिएगा जो पिछले साल 2000 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए थे, उन्हीं को, उन्हीं पदों को भरने की जो प्रोसेस है उसमें ही जो है वो तीन महीने का समय लग जाएगा। एक महीने के अंदर तो आपका जो है आप जानते हैं अप्लाई होता है, उसके बाद जो परीक्षाओं की तिथि तय की जाती है, सेंटर्स अलॉट किए जाते हैं, तो उसमें जो है वो दो से तीन महीने का समय लग जाएगा। कुल मिलाकर जो जो पच्चीस हज़ार या तीस हज़ार पदों की बात हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा कही जा रही थी, वो इस साल बिल्कुल भी संभव नहीं लगता है। बाकी इस पर मैंने फुल डिटेल वीडियो बनाई है कि किस तरह से हिमाचल प्रदेश में स्कैम हुआ है, शुरू से लेकर जो है वो अभी तक कितना कुछ यहाँ पर रिपोर्ट बनी है, क्या कुछ सिस्टम जो भी इसमें रहा है उस पर मैंने डिटेल वीडियो बनाई है जो आपके साथ मैं जल्दी साझा करने वाला हूँ। आप अपना सहयोग बनाए रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं अगली खबर में कुछ इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी लेकर। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।